नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है vijay kumar giri और मैं आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने YouTube चैनल जिसका नाम है Suga Classes for Agriculture। दोस्तों आज हम सब लोग एक competitive book of agriculture जिसको डॉक्टर Nem Raj Sunda जी ने लिखा है, आज हम इसका सत्रह सैंतालीसवां लेक्चर पढ़ने वाले हैं, फोर्टी सेवन्थ लेक्चर पढ़ेंगे, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं एग्रोनॉमी के unit ten crop production. Crop production में आज बात होने वाली है कल्टीवेशन ऑफ बार्ले की, यानी कि जो जौ की क्रॉप होती है इसको हम पढ़ने वाले हैं। इससे पहले मैंने कल्टीवेशन ऑफ वीट की crop and cultivation of rice, ये दो क्रॉप पढ़ा दी है। ये तीसरी इंपॉर्टेंट क्रॉप है जो आज हम पढ़ने वाले हैं, और वो क्रॉप कौन सी है? कल्टीवेशन ऑफ बार्ले, जिसको हम क्या बोलते हैं, जौ बोलते हैं। बियर बनाने में इसका ज़्यादातर यूज किया जाता है। इसका एक चीज़ और बनाया जाता है जो एंशिएंट टाइम में लोग खाते हैं, गाँव देहात देहात के लोग अभी भी खाते हैं, वो है सत्तू। सत्तू इससे बनाया जाता है और काफ़ी अच्छा, काफ़ी पौष्टिक होता है, लोग इसको खाते हैं सत्तू को। बार्ले का जो बॉटेनिकल नेम होता है वो होता है हार्डियम वल्गेयर। इसकी जो फैमिली होती है वो ग्रेमिनी फैमिली का है। Two N equal to twenty, sorry, two N equal to fourteen होता है। इसमें क्रोमोसोम नंबर चौदह होते हैं और इसका जो बॉटेनिकल नेम होता है वो कौन सा होता है, हार्डियम वल्गेयर होता है। The earliest type of barley is two row, but nowadays most barley is grown on group as six row barley. पुराने समय में क्या होता था कि पुराने समय में जो बार्ले की कल्टीवेशन की जाती थी वो टू रोज बार्ले होती थी, और इस समय जो कल्टीवेशन होता है वो सिक्स रोड बार्ले होते हैं। मतलब समझो कि जो सिक्स रो और टू रो बार्ले है, इसका मतलब समझो यानी कि किसी किसी में दो लाइन। देखो जब बार्ले लगता है खेत में, ध्यान से समझना, अगर आपने बार्ले का इन्फ्लोरोसेंस देखा हो तो उसमें आप नोटिस करेंगे कि जो इसमें जो सीड लगने का, यानी कि जो बार्ले का सीड लगता है उसके लगने का एक सीक्वेंस होता है, ठीक। जैसे आपने मक्का देखा होगा, मक्का यानी मेज देखा होगा, तो मेज में आपने देखा होगा बीस बाईस रो बने होते हैं, बीस बाईस लाइन में ऐसे ऐसे मक्के, मक्के के जो दाने होते हैं इस तरीके से एक बीच में वो होता है, उसी के ऊपर चारों तरफ से मेज में लगे होते हैं दाने, एक सीक्वेंस में एक लाइन में लगे होते हैं। तो जिस तरीके से वो लाइन होते हैं, मान लो अट्ठारह लाइन है, बारह लाइन है, दस लाइन है, जो भी हो, तो जैसे एक एक लाइन होती है अट्ठारह बीस लाइन जैसे बारले में उसमें मेज में लगा होता है, उसी तरीके से जो बारले होता है उसमें किसी में दो रो, किसी में छः रो। जैसे दो रो वाला बारले ये है, इसमें एक देखना बारले का एक बीज इधर, इधर से लगा है, एक इधर से लगा है। अब इसके ऊपर ऐसे, यानी कि उसमें केवल दो ही रो हैं, ठीक। अब जो सिक्स रो बारले होता है वो ऐसे होता है। अगर आप अभी मेज की बात करें तो जिस तरीके से यह काटा गया, अगर मेज को हम ऐसे काट लें तो उसमें आप देखेंगे इस तरीके से ऐसे चारों तरफ लगे हुए हैं। तो अगर आप इनको काउंट करेंगे तो one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve, इस तरीके से हम कहेंगे ये ट्वेल्व रो का मेज है। समझ गए? तो रो समझ में आया, मतलब एक सीक्वेंस में लगे होते हैं। तो बारले पहले जो ग्रो किया जाता था वो टू रो बारले होता था, लेकिन इस समय अब जो ग्रो किया जाता है ज़्यादातर वो सिक्स रो बारले होता है।
Barley is comparatively more tolerant to salinity and alkalinity than other cereal crop. अगर हम और भी सीरियल क्रॉप की बात करें या दुनिया भर में जितने भी सीरियल क्रॉप ग्रो की जाती हैं, अगर उनमें बात करें तो बार्ले की क्रॉप एक ऐसी क्रॉप है जो सैलिनिटी और अल्कलिनिटी इन दोनों प्रॉब्लमेटिक सॉइल को ज़्यादा हद तक टॉलरेंट कर लेता है। इसकी टॉलरेंस कैपेसिटी ज़्यादा होती है, चाहे वो एल्कलिनिटी से टॉलरेंस की बात हो और चाहे वो सैलिनिटी के टॉलरेंस की बात हो। Barley flour don't contain gluten. Barley का जो फ्लोर होता है, बार्ले का जो आटा होता है, उसमें ग्लूटीन नहीं पाया जाता है। ये ग्लूटीन वही प्रोटीन होता है जिसकी वजह से जो गेहूं की रोटी होती है वो फूलती है, ठीक, आराम से उसकी रोटी बना लेते हैं, फूल जाती है। जबकि बार्ले की अगर आप रोटी बनाएंगे तो पहली बात तो बनेगी नहीं, क्योंकि जैसे जैसे पतला होगा, जैसे रोटी पतली होती जाएगी बार्ले की, जब उसको हम बेलते हैं तो बेलते समय जैसे पतली होगी वैसे वो टूट जाएगा, क्योंकि उसमें जो स्पंज टाइप का नेचर होता है वो ग्लूटेन की वजह से आता है और बार्ले में ग्लूटेन होती नहीं, इसी वजह से वो टूट जाता है। समझ गए। The leaf of barley are usually broader. जो बार्ले की लीफ होती है, गेहूं की लीफ और बार्ले की लीफ अब अगर आपको दिखाई जाए तो आप कैसे डिफ्रेंशिएट कर पाएंगे? उसमें होता है द बार्ले की लीफ जो होती है वो ब्रॉडर साइज की होती है, यानी थोड़ी सी बड़ी होती है, और जो लाइट कलर की, लाइट ग्रीन कलर की होती है और रफ सरफेस होती है। बात समझो, ये जो आपका सीड है, ये इधर वाला जो हमने इमेज लगा रखा है, ये इमेज है गेहूं का। किसका है? ये गेहूं का है। इसमें आप देखेंगे कि ग्रीन कलर थोड़ा ज़्यादा है, जबकि बार्ले में अगर आप देखेंगे तो ये बार्ले है, ये हम लिख देते हैं एक बार, ये क्या है? ये बार्ले है और ये क्या है? वीट है। समझ गए, ये दोनों फिगर। तो बार्ले में अगर आप देखेंगे तो इसमें जो बार्ले की लीफ होती है थोड़ी बड़ी बड़ी होती है गेहूं की अपेक्षा, गेहूं की लीफ की अपेक्षा बार्ले की लीफ थोड़ी बड़ी बड़ी होती है। लाइट ग्रीन कलर होता है इसका, बार्ले का लाइट ग्रीन कलर होता है, देखो इसका दूसरे तरीके का ग्रीन कलर होता है। इसकी जो बार्ले की सरफेस होती है, बार्ले की लीफ की जो सरफेस होती है, थोड़ा रफनेस होता है। रफनेस मतलब थोड़ा बहुत स्मूथ नहीं होता है, जिस तरीके से ये गेहूं का स्मूथ होता है उस तरीके से बार्ले का स्मूथ नहीं होता है। और बाकी जो इसमें स्पाइक निकले होते हैं ये गेहूं और जौ में, उससे आप डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं, क्योंकि जो बार्ले के स्पाइक्स होते हैं वो बिल्कुल स्ट्रेट होते हैं, बिल्कुल सीधे सीधे, बिल्कुल ऊपर की तरफ ऊर्ध्वाधर होते हैं, ठीक। जबकि गेहूं के स्पाइक कैसे होते हैं, इस तरीके से निकले होते हैं। देखो ये बार्ले के स्पाइक हैं, देखो बिल्कुल सीधे सीधे ऊपर को गए हैं। अगर वहीं गेहूं का स्पाइक होता तो वो किस तरीके से होता, ऐसे ऐसे निकला होता, समझ गए। जो उसमें गेहूं के या बार्ले में जो इन्फ्लोरेसेंस निकल रहे होते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। The barley grain are mostly use in the production of malt carbohydrate. जो एक माल्ट कार्बोहाइड्रेट होता है इसके प्रोडक्शन में बार्ले को ज़्यादातर यूज किया जाता है। और ये यूज किया जाता है किसमें, जो माल्ट रहता है बार्ले में के अंदर जो कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है वो मेनली माल्ट होता है। ये क्यों यूज होता है, किसमें यूज होता है? ये यूज होता है बियर, अल्कोहल और माल्ट, विनेगर, ईस्ट, ये सब बनाने में इसका यूज होता है, ठीक। इसमें माल्ट होता है, कार्बोहाइड्रेट इसका जो होता है उसके कार्बोहाइड्रेट को हम बोलते हैं माल्ट, समझ गए। उसी से क्या होता है, बियर बनाया जाता है, अल्कोहल बनाया जाता है, जिसको हम कहते हैं जौ की बियर है, काफ़ी महंगी बिकती है, ये चीज़ होती है। प्रोटीन कंटेंट इन बार्ले, अगर बार्ले में हम प्रोटीन की बात करें तो 10 से 5 परसेंट, जैसे हमने बात की रा-, राइस में, राइस में 4 से 6 परसेंट होता है, किसी किसी में 7 परसेंट होता है। उसके बाद अगर हम बात करें गेहूं में, गेहूं में 10-12 परसेंट होता है, मेज में बारह दस, दस बारह परसेंट होता है, बार्ले में 11। तो कुल मिला के जितनी अधिकतर जो सीरियल क्रॉप्स होती हैं इसमें जो प्रोटीन होता है राइस को छोड़कर बाकी जो मेन है जैसे ज्वार है, बाजरा है, मेज है, गेहूं है, जौ है, इनमें 10 से 12 परसेंट तक के प्रोटीन पाई जाती है। इसके बाद इसकी जो प्रोटीन होती है बार्ले की, बार्ले की जो प्रोटीन होती है वो क्या होती है, एल्ब्यूमिनॉइड होती है, जबकि राइस के प्रोटीन और, और मेज की प्रोटीन, सॉरी राइस की प्रोटीन और वीट की प्रोटीन क्या होती है या मेज की प्रोटीन क्या होती है, इन तीनों के प्रोटीन आप लोग बताइएगा। जिसमें से राइस की प्रोटीन मैंने राइस में पढ़ाया था, वीट की प्रोटीन मैंने वीट वाली क्रॉप में पढ़ाया था, और बार्ले की प्रोटीन में अभी आप पढ़ रहे हैं एल्ब्यूमिनाइड होता है। मेज की प्रोटीन आगे हम पढ़ेंगे। अगर आपको आ रहा हो तो कमेंट में ज़रूर लिखिए कि क्या होता है, देखते हैं आप लोग कितना रिटेन कर पाते हैं, लर्न किया है तो आगे कितना याद है आप लोगों को। अब हम बात करने वाले हैं क्लासिफिकेशन ऑफ बार्ले की ग्रुप की। बार्ले की जो ग्रुप की वेराइटीज़ हैं उनका क्लासिफिकेशन करते हैं। बार्ले की कई वेराइटीज़ होती हैं, जीनस स्पीसीज सबके अलग अलग होते हैं। जैसे उसमें सबसे पहला है हार्डियम बल्गेर, जिसको सिक्स रोड बार्ले कहते हैं। जो सिक्स रो होता है इसमें, जो भी मैंने बताया सिक्स रो ज़्यादातर यही कल्टीवेट किया जाता है वर्ल्ड में। All the three spikes are fertile. अब देखो बात समझो, कह, कह रहा है all the three spikelets are क्या फर्टाइल। इसमें जो स्पाइक निकली होती हैं एक में, वो तीन स्पाइक जो होती हैं वो तीनों स्पाइक जो होती हैं वो फर्टाइल होती हैं, यानी कि तीनों स्पाइक के अंदर क्या लगा होता है, बार्ले लगा होता है। Spikelets is six distinct row, जो स्पाइक्स होती हैं वो तीन डिस्टेंट, ओ सॉरी सिक्स डिस्टेंट रो में होती हैं, जैसा मैंने बताया सिक्स रोड बार्ले है। एक जो स्पाइक होता है, एक स्पाइक में तीन स्पाइकलेट्स होते हैं, ध्यान से समझना। एक रो में, जैसे एक रो की हम बात करें तो एक रो में कोई एक बार्ले हमने ले लिया, अब उस बार्ले में एक जो होती है, एक रो में जो एक बार्ले हमने लिया उसको हम बोलते हैं स्पाइक। अब इस स्पाइक में तीन दाने होते हैं, ठीक, उन्हीं तीनों दानों को हम बोलते हैं स्पाइकलेट्स, यानी कि स्पाइक में स्पाइकलेट्स होते हैं और वो तीन होते हैं। तो इस वाले जो बार्ले में हार्डियम बल्गेयर जो होता है, इसमें जो तीनों स्पाइकलेट्स होते हैं तीनों फर्टाइल होते हैं, यानी तीनों के अंदर जौ के सीड होते हैं। समझ गए यहाँ तक बात।
इसके बाद है स्पाइकला spikelets in six distant rows are arrange at a uniform distance around the rachis. उसके जो रेचिस होते हैं, यानी कि जो उसकी, उसका जो वो होता है, बाली जो होती है, जो कि वो एक डिस्टेंट रो में एक बराबर डिस्टेंस पर एक सीक्वेंस में लगे होते हैं। Lemma of all the flowers are awned और हुड्स। इसमें जो लेमा होता है, देखो लेमा और पेलिया ये दो गेहूं में और जौ में पाए जाते हैं। तो इसमें जो लेमा होता है वो फ्लोट्स एंड ऑन और हुडेड, ये हुडेड टाइप का होता है क्या लेमा, ये होता है इसका लेमा जो हुडेड टाइप का होता है। समझ गए। आगे बात करते हैं, this group is most commonly cultivated in India. ये जो हार्डियम वल्गेयर सिक्स रो वाला बार्ले है ये इंडिया में काफ़ी कल्टीवेट किया जाता है और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में इसकी कल्टीवेशन होती है। फिर उसके बाद है हार्डियम इरेगुलर, नाम से ही पता चल रहा है इरेगुलर है, तो ये मे बी सिक्स रो हो सकता है और दो रो का भी हो सकता है, यानी सिक्स रोड और टू रोड दोनों टाइप का बार्ले इसमें ग्रो किया जा सकता है। Lemma does not bear awns और हुड्स, इसके जो लेमा होती है उसमें ऑन ऑन्स और हुड्स नहीं होते हैं। उसके बाद जो तीसरे टाइप का बार्ले है हार्डियम डिस्टिंक्शन, वो होता है it consist only two row barley. ये कौन सी होती है, इसमें केवल दो ही रो की बार्ले होती है। Only central spikelets is fertile. जैसे मैंने बताया कि स्पाइक के अंदर जो तीन स्पाइकलेट्स होते हैं उसमें जो हार्डियम बल्गेयर होता है उसमें तीनों फर्टाइल होते हैं, लेकिन अगर हम बात करें हार्डियम डिस्टिंक्शन की तो इसमें केवल केवल सेंट्रल पार्ट जो स्पाइकलेट्स होता है, सेंट्रल स्पाइकलेट केवल वही फर्टाइल होता है, केवल उसी में सीड लगते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें वेराइटीज़ की तो बार्ले की कुछ वेराइटीज़ हैं जिसमें जो मैंने रेड कलर के मार्क कर रखा है वो इंपॉर्टेंट है, बाकी अगर आप नहीं याद कर पाते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन जो मैंने रेड मार्क कर रखा है उसको आप ज़रूर से याद कर लीजिएगा। इसमें है आज़ाद, अंबर, कैलाश, डोलना। डोलना एक वैरायटी ऐसी है हस्क, जिसमें हस्क नहीं होता, हस्कलेस वैरायटी होती है, यानी कि उसके ऊपर जब आप जौ देखेंगे, जौ की फली, जैसे गेहूं होता है तो गेहूं में हस्क नहीं होता है, लेकिन आप जौ में देखेंगे तो उसमें हस्क लगा होता है, तो हस्कलेस वैरायटी होती है कौन सी, डोलना। उसके बाद है रंजीत, रत्ना, ज्योति, ये सब मोलिया रेजिस्टेंट वैरायटी कौन सी है, राजकिरण। राजकिरण एक ऐसी वैरायटी है जो मोलिया निमेटोड से रेजिस्टेंट वैरायटी है। बार्ले में एक निमेटोड की डिजीज़ लगती है जिसका नाम है मोलिया डिजीज़, तो राजकिरण जो बार्ले की वैरायटी है इसमें मोलिया डिजीज़ नहीं लगती है। तो आज के लिए केवल इतना ही। I hope कि आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा हो, ये बार्ले की क्रॉप पूरी ख़त्म हुई, अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, आपके जो भी सुझाव हों कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में, तब तक इजाज़त दीजिए, धन्यवाद।